तो काईजर आज हम देखने वाल है सॉनिक एज वन से एज थाउजंड तक कैसे वो इस अर्थ पर आया और वो कैसे इस अर्थ का सबसे खतरनाक सॉनिक बना और बीच में आई बहुत सारी मुसीबते आव बड़ा उपर से देखते हैं एज वन टू एज थाउजंड उप्रो ऐसे पना सीड़ा उप्रोप्रोफ मुझे ऊच्छा फारे एज बचा आओ लगता है मैं ऑगा यह कौनज सा प्लैनेट एसेड मुझे बचाओ यह कौन सा एसेडय को अश्रे तो मेने आस तक नहीं देखा तैका कॉन सा है मैरी पीबी को आटी बोलता है निकल जाया से अंटिको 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 नी बुरूगा?" मुझे समझनेत हैं आजिक उसमेदा रहलावा हम इंटा साधा ंंजीो मेद उसा ने हम राजका रहीं क्या? नो आजिक आजिए फ़े whats तो अनके पॉनेट हो से मुझे आज़ फंसी पांड ने है? मैं रो और फेमा यहां टूशा मेरे पजबन से सपना ता क्या हूं अधियर बात सूनो खर ने चलें जब चुटर ठीक किस का है तुम बोलती होनता है एक कुत्ते क्या तुम मेरे साथ चलोगे हाँ हम इसको अपने कर पिलेगे चलेंगे चलो मस आएंगे अरे कोई मेरे से भी तो बूचलो मुझे चलना गी नहीं बहुत ही जादा खतरनाग होते हैं फाग बच्चे बाग अब देख सकते हो मैं खतरनाख से सोनिक में कनवर्ट हो गया औरे बच्चे, तु तो एक सही में खतरनाक सॉर्णिंग बन गया चलम तिरी सपीड टेस्च करते हैं, चलो तो बच्चे, तू त्यार होजा इस रोड का पूरा एक राउंड मारना है देखते हैं कितनी स्पीड है तुमारी इस रोड का राउंड मारने की चल बच्चे थ्री टू वन गोँ अरे पाप आप टेंक्शन मतलो में बहुत ही जाधा थेज बाग तो मैं इतना जाधा थेज बागूँगा मैं तस सेकिंड में आपके पास वाप इसे पहुच जाओंगा ये देखा उब आ गया बच्चे तू पहले से बहुत ही जाधा फास् चल दी से 10 राउंड और काट ओके बापा आप टेंक्शन मतलो मैं 10 राउंड और काट हूँगा बाप और मैं रोज रोज स्क्रेणिंग करते ताकि मैं और जाधा फास्ट बाग पाऊँ पहले से और जाधा फास्ट तब ही मैं बन पाऊँगा दुन्या का सबसे कतरनाग सू करना पड़ेगा और उससे जीतना हुदि पड़ेगा उसके लिए बहुत सारी ट्रेणिंग करनी पड़ेगी बाग बच्टे बाग। बिडू यह यह सोनिक के पापा, अरे यह यह पकड़ो उसको पकड़ो, अरे क्या हो गया, क्या हो गया, अरे बिडू हमको पता चरह तुम सोनिक के पापा हूँ, हाँ, सोनिक का तो मैं उसको ट्रेनिंग करा रहा हूँ, बोले क्या हो गया, अच्छे अच्छे बिडू, उसको र पर मैं तुमको बतादू सॉनिक कभे नई जीत सकता क्यों नहीं जीत सकता कियो नहीं जीतेंगा मेरा मैं धेटा जीते गाउसितिंगे थी यह दिक है क्यों है उसे चलते सॉनिक यद कैमhanded कौई शोनिक को पता चला की उसके बापां बढ़ चुकł तो वो बहँती जादा परिशान था। वो ट्रेनिंग करने गया था और उसने आके देखा तो उसके पाबा मढ़ कुके थे। उसको नहीं बता था किसने मारा है। वो आपर रो रहा था पर गुस्टे में। उसको बहँती जादा घुसा आरा था। किस ते मारा मेरे बापा को, मैं नहीं छुड़ूगा, तुमने मारा मेरे बापा को, तुमें नहीं छुड़ूगा, तुमें भी नहीं छुड़ूगा, निकल जाओ सब किस ते मारा मेरे बापा को सॉनिक बहुत ही जादा गुस्सा था उसे बद जानना था किस ने मारा उसके पापा को वहाट सीच से लड़ाई कर रहा था वो लोस से टॉस में तब ही बचा रहा था क्योंकि उसको जानना था कि उसके पापा को किस ने मारा यह सब होने के बाद हमारा सॉनिक बहुत ही जाद दुखी था इसलिए उसने सोचा वो लॉस सेंटोस हमेशा हमेशा के लिए छोड़ के जा रहा है और वो चला के बहुत ही जाना दूर आइलेंड पर और वहां पर रहने लगा बहुत समय तक वो उस आइलेंड पर अकेरा रहा बहुत सारे दिन बीटते गए सुबह राद शाम स जलदे जलदी सॉन डुण ना पड़े गा उसको पता ना पड़ेगा उसकी कछ नहां पर ॥ोँछ वो साथा दरे में सॉनिक मैं आ गया सॉनिक इतने सालों से ऑस इस आइलेंड पर रहर है किसी उको पता नहीं था संथा इसी drives न किना ट्यांस सोनिक एड़ similarity का लताओन के न मेरा छोड़ो, तुम अपना मताऊ, यह तुम्ने अपने आरत क्या कर दिये? आरे में क्या बताऊ, मैंने बहुत सालों से ट्रेटिनिंग में करी, इसलिए मैं आ सा हो चुका हूँ, वेसे तुम यहाँ पर क्यों आयो? सोनिक मैं क्या बताओ तुम्हारी गइल्फ्रेंड बहुत ही साधा मुष्किल में तुम्हारी करको जोफ्रेंड को इभिल सौनिक के कुंडों किTनैप कर लिए हुँए हुँए हुआत ही मुश्किल है ओपकिल मैं को एस अजय उसको बचाना पड़ेगा ओप तुम कैसे बचा रुखो में तुमको भाग कर दिखा दो, यू देखो, मैं भाग पा रहा हूँ, मैं भाग पा रहा हूँ, यह क्या हो गया? एरे सॉनिक, मैं बोल रहा हूँ, तुमारी हलत बहुत ही साधा करा वे ... अचल रहा मैं क्या करँगा और मेरे पाहपा तो मर गे अब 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 और तो तो मैं ट्रेजिन में करने पड़ेगी सॉनिक तुम ऐसे नहीं रह सकते ट्रेनिंग करो तुम सही बोल रहो मैं ऐसे नहीं रह सकता मुझे ट्रेनिंग करनी पड़ेगी मुझे क्वाप तुम सही बोल रहो मैं ऐसे नहीं रह सकता मुझे वापेस से ट्रेनिंग परनी पड़ेगी मुझे वापे से खतरनाक सॉनिक बनना पड़ेगा और अपनी केर्फ्रेंग को बचाना पड़ेगा तुम वापे से लोसेंटोस चलो मैं तुम्हें ट्रेनिंग करवाऊंगा क्या सच में तुम मुझे ट्रेनिंग करवाऊगे में बागगयाँ ! हाँ सॉनिक चलो ! चलो सॉनिक भागव भागव ! वरण थे स्वार्ट से तुमको काट तुम आवे ! भागवillas, मैं भागरह। मैं बहुत ढख जुको ! त्छहए ! अभी ढखना नहीं ! अभी तभी ट्रेइनिंग शुरू हम ये ! फागो फागो मैं भाग रहों फाग रहों इस जदा अम्हा ल्ड भागो मुझ्य पाई नी जाए मुझ्य चाहिए मुझ्य बाणा नी नी मिलेगा फाओ भाओ हो उच्छाने कर ने मुझे बचाने, तो बागो फिर, बागो, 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 सोनिक, बागो, मैं बागूगा, मैं बागूगा, मैं तेस बागूगा, बागो, बागो, मैं तेस बागूगा, और तेस बागूगा, चलो, चलो, तुम्हें आज के दिन, एक हसार पुषप्स कंप्लेट करने, करो, क्या इक हजार इक हजार तो पिछली बार मेरे छे साल पिरे किये थे हाँ तो जो तुमने छे साल तक कुछ नहीं किया अज उसकी एनरजी निकालो करो पुशप्स बिना रूके एक हजार पुशप्स आज तुमें करने पड़ेंगे अगर तुम अपनी केल फ्रेंड को बचाना उसके बाद सॉनिक और शेड़ो ने मिलके बहुत टाइम तब ट्रेनिंग करी क्योंकि सॉनिक अपनी फैमिली को बचाना चाहते है उसके लिए उसने बहुत ही जादा ट्रेनिंग करी ताकि वो फिट से बन पाए सूपर सॉनिक और आकिरकार वो दिन आ गया वापे से सॉनि बनने के लिए बहुत बहुत शुकरिया कोई बात निस सॉनिक अब तुछ नहीं चुड़ने वाला उसके बास सॉनिक सीधा गया उसकी गर्फ्रेंड को बचाने इविल सॉनिक के पास तुम ने ये बेलकुल अच्छा नहीं किया मेरी कर्फ्रेंड के साथ बीबी मुझे बचाओ सॉनिक तुझे अपरी कर्फ्रेंड को बचाने के लिए इतने साल लग गए और मैंने सुना था तू बहुत ही जादा मोटा और बद्दा हो चुगा था तेरी कर्फ्रेंड हमेशा है जेह के अंदर रहेगी जिन्दगी पर और लगता है आज तू भी जेल में जाएगा मैं तुम्हें नहीं चोड़ूगा इविल सॉनिक तुम्हें लगता है पता नहीं है ये मेरा इलाका है मेरे रोबोट्स ने तुम्हें चारो तरफ से केर लिया है तुम यहां से बचके नहीं जा सकते मैं यहां से बचके जरूर चाओंगा और तुम्हें सारे के सारे इविल रोबोट्स को मारके और तुम्हें मारके तुम्हें सारी शक्तियां अपने अंदर ले लूगा बीवी, ऐसा मत करना, तुम टेंक्शन मत लो, मैं ऐसे हरातूंगा, मुझे ये सोध मन्सूरे तो फिर, तो दो हाथ हो जाए, मेरे रोबोर्ट्स, मारो इसको तुमारे रोबोर्ट्स मेरा कुछ नहीं कर सकते, मैं सब को मार दूगा, किसे को रही छोड़ूगा येलो, येलो, इविल रोबोर्ट्स, तुमने मेरे कर्भार्ड के साथ अच्छा नहीं किया, येलो आझेलो, सब को कटम कर दूँगा, कैसे को रही छोड़ूगा, अच्छो तुम सब इविल रोबोर्ट्स, नहीं बचो गे, निकल जाओ, या से तुमने मेरे पच्चों से बहुत लड़ लिया, आओ, अब दो दो हाथ करते हैं आजाओ, Evil Sonic, मैं तुमे नहीं छोड़ूगा अभी फिला तुम कड़े भी नहीं हो पारे, तुम क्या मुझे मारोगे मैं तुझे नहीं छोड़ूगा, Evil Sonic, इधर आओ, यहले, तुने मेरे कल्फ्रेंट की साथ अच्चा नहीं किया, मैं तुझे खतम कर दूगा तुम मेरा कुछ नहीं कर सकते, याद रखना, तुम बहुत ही कमजोर सॉनिक हूँ, हा, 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 येलो हमारे सॉनिक और इविल सॉनिक में से कौन जीतेगा, आपको के लगते हैं फड़ावर से कमेंट करके बदा दू, अभी फिलाल तो इविल सॉनिक बहुत ही जाला ताकतवर हो के हमारे सॉनिक की धची ओड़ा रहे कमे And I told me this clinic, he was a विल सॉनिक इह थरा मेरे सारे खकते सब्सक्राइब्स भी जब ले लो और अपनी प्रठ्ध में लेरो मुझे घ्रद उ उर दू वहा जो रोगा यह लियो.. जो भी जा सुनिक चीद किया.. और एविल सोनिक की सारी सप्टिया हमारे सुनिक को मिल गई और अब वह पेले से भी ज़्यादा खतनाक को चुक हुआ था क्योंकि हो एक सोनिक वह ऍाशी है तब में एक रेस करूँगा तुन्या का सबसे फास्टिस लिविंग बिंग की और मुझे उस में जीतने तुम मैंने सोच लिए मैं उस रेस में पार्टिसिपेट करूँगा जब में फंटाउचंड का हूंगा उसके लिए मुझे बहुती साथा प्रेक्टिस करनी पड़ेगी ओर दुन्ये का सबसे फास्टिस सानी को मस le応ा जड़ेगा और बापैदा सभी ह्याम फड़ेट का मेरे बात सुनो सुने कर चाहते हैं घतरनाके सोने में और अपनी एज को जल्दी जल्दी बढ़ाना चाहते हो तो तो तुमें इस चैनेंज को कमप्रीट करना होगा तो मैं अजया सब बॉल स्पीड में भाग के इदर जब करना होगा इदर से इस फुट बॉल को लेके वापिस आना पड़ेगा और इस गोल के अंदर कोल करना पड़ेगा क्या तुम तयार हो सोनिक मैं विल्कुल तेयार हो मैं अपड़ेड ने के लिए कुछ में कर सकता हूँ उस फुट बॉल को दलारे में कौन सी तिक्कते क्या तुम तयार हो चलो भागो चलो फड़ापट से चलते और इस चैलिंज को कम प्रीट करते सब से पहला जंब में यह से करना पड़ेगा वन डू मिल चुकी है और मुझे इसको लेकर जाके गॉल करना है चलो फड़ापट से गॉल करते हैं इस फुट बॉल करके रहूं का यह वन डू थरी चाम अभी हमें देवा चुके और अब पारे इस फुट बॉल को को करने के वन डू तरी गॉल तुमारे पास अभी तीन मिनिट ब बॉ отправराट से और भी बॉh सरी जमा करते वी सारी पोले आज़ा मेरे साथ चलो में इसको भी लेकर चलते और इसके साथ भी गॉल करते वाव में दया जा चलो वापसे जुट गरेंगे सीदह उपर पॉचेँ के और यह जो अर बही बड़ फेह जाए puisque उल कर ओढरे ब्स डो मेरी एक Girlfriend है चलो फटावर शलतें इस बार में एक बार में दो तो बोल्स लिख जाने वाला हूँ मैंने बूरा दिया कि में दो दो बोल साथ मोटाँगा पर मैंने एक साथ तीन तीन बोल ले लिए चलो इनको गोल करादे, चलो, मैं बहुत की साथा पावरफुल हो चुका हूँ, मैं तीन तीन बोल एक साथ ना सकता हूँ, या, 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 पर मैं आ गया, चलो फड़ा फट से गोल करते, एक बार्नम करेंगे, गोल, और हमने तीनों बोलों का साथ में गोल कर दिया, अडी तो मैं वो खतरनाक सी रेस करनी पड़ेगी, क्योंकि तुम बनने वाले हो, 999 एज के, उसके बाद, हमारा सॉनिक बनकिया, एज 999 का, और उसको बनना है, एज 1000 का, उसके लिए, उसको उस रेस में कॉम्पिटिशन करना पड़ेगा, जो उसके पापा चाहते थे, जो कि बह सूपरमेन, अलो दे लगता रहें के, खतरनाक सॉनिक, और भी बहुते दा फास्ट लोग आते हैं, जो कि उस रेस में पार्टिसिपेट करते हैं, और जो भी जीतता है, वो बनते हैं, दुनिया का सबसे खतरनाक सूपर, फ्लेश, या फिर सूपर सॉनिक, तो देखते हैं कि तरफ, लाखिर काल, वो दिन आई गया, जिस दिन डिसाइड होने वाला था, कौन बनेगा, 1000 एर का सूपर फास्ट यूमन बीइंग, इस कॉमपेटिशन में होने वाला है, फ्लेश, हमारा प्यारा सा सॉनिक, सूपरमेन, और ये एलियन सॉनिक, इन चारों के बीच में हो जाने वाली है, खतरनाक सी रेस, ये हैं लोसें डॉस का स्टार्टिंग पॉइंट और यहां से भाग के इने जाना पड़े का एंडिंग पॉइंट तर और जो भी सबसे जादा जल्दी टाइम में पहुचेगा, वो इस रेस को जीतने वाला है, तो सब करसी की पेटी बां कि बहुत जादा तेज तूफान आने वाला है, तो सबसे पहले जाने वाले हमारे एलियन सॉनिक, यहां पे इनका टाइमर लग चुका है, देखने हैं कितनी देर में पहुचेंगे, 3,2,1,GO, और काश्र, अभी आप देख सो तो यह एलियन सॉनिक तो कुछ अलगी है, यह भी क्या कर रहा है? यह थیک धूपा बन के ट्रैवल कर रहा है, तो बहुत ही जादा खतरना कह है, पर मुझे लगता यह थोड़ा से दीरे चल रहा है, भी आप देखते काहिते हैं और काश्र काई़रा है और काईखत को यह जाता है, और हवा में उड़े जा रहा है देखते हैं ये लॉसेंटोस के एंड तक कितनी देर में पहुचता है और काईशर अभी हमारे एलियन सोनिक ने पार कर लिया मांट चिलियार और या जो संतरन कन और लोसेंट जोड़के अंडिन कॉइंट निरॉल का टाइम करें नहीं दुखते हैं कियोगा है एक किट सिंद टाइमर होता है यह विस पर आप गंड से एंडिबस के फीक नहीं पर आप देखते हैं और उसक intéressant को नहीं रहना क्या था gider करता है तो sup एलियन सॉनिक के बाद बाहरी है हमारे खदरनाक से फ्लेश की चलो बनावड़ से काउंड़ाउन शुरू करते है टाइमर हमने लगा दिया है थ्री टू वन गो और कैसर यह फ्लेश तो बहुत इसना फास्ट है एलियन सॉनिक तो पक्का नहीं जीच सेता है तो कि हमारा फ्ले फ्लेश कितने टाइम में पहुचेगा लॉस सेंटोस के एंड पे पढ़ावड से कमेंट करके बता दो मुझे यह तो कंफर्म है कि यह एलियन सॉनिक से तो बहुत ही जल्दी पहुचने वाला है पर क्या यह हमारे सॉनिक से जल्दी पहुचेगा आप क्या चाहते हो कि कौन आपको आप लगता है कौन जीतने वाला है तुक्वाजर अभी आप देख सेकते हूं हमारे फ्लेश थे मांची याड को क्रॉस कर लिए और भागे जारा है बागे जारा है और अब हम टाइमर बंद करने वाले 3, 2, 1 तो Kaiser ये कहना गाए थो फ्लैश का टाइमर, अब देख से तो फ्लैश कितनी देर में यहाउ पर पहुंच हाए, इसके बारी सूपरमैन की तो काईजर अब बार ही हमारे सूपरमैन की देखते हैं ये कितनी देर में पहुचने वाला है लॉस सेंट टॉंस के एंड फे त्री डू वन और काईजर अभी हमारा सूपरमैन हवा में उड़ चुका है ये तो जाहिए बागी लोगों को भाग के जाना पड़ता है पर सूप सूपरमैन तो उड़के आहराम से यहां पर आचुका है पर क्या ही हमारे सॉपरमैन को बीट कर पाएगा पो तो पता चली जाएगा क्योंकि इसके बाद सॉनिक की बार ही है और काईजर मांट चिलियाट अल्रेडी वहां पर दिखना चालू हो चुका है फ्लेश और एलियन नहीं पूरेाश नहीं ले रहे हैं क्योंकि रोस सेंटर्स को एंड़ पॉंट सामने दिख चुका है और वो पूरी ताकत से जाएं और काईजर सूपरमैन का टाइमर होता है बंद काईजर यह सूपरमैन का टाइम वह पोचा है इस टाइम पे तो अब देखने हमारा रहा सा सौनिक की और लगता है सौनी थोड़ा सा वार्म अप भी कर लिया है चलो पड़ावड से डाइमर लगाते हैं और शुरू करते है और काईसर आप देख से तो हमारा सौनिक भागना शुरू हो चुका है और यह बहुत ही जादा स्ट्रीट में भागते चा रहा है आपको क्या लगता है क्या यह फ्लेश और सुपर्मेन को बीट कर आपक और सबसे फाइस से अग्लाप से कमेंट कर लगता है सकता है क्योंकि सहीं में बहती स्थादा फास जारा है मुझे समझ में रहा है इतना जादा फास कोई कैसे जा सकता है यह तो बहुत ही जादा फास नहीं देख सो सामने पाउंड चिरियाड अल्रेडी दिखना शुरू हो चुका है यह तोड़ा सूपर मैं से भी फास लग रहा है मुझे यह बहुत ही जादा तेज जा रहा है मतलब जमीन आर पार्ट चीर करो यह उन पर आचुके पर सबसे कम टाइम पर कौन आए वो भी वताचलने वाला है हमने इसको चैक कर लिए और जो भी सबसे कम टाइम पर इस आयंन्ट पर आया जिसने लोसं एंट उस को काुम्ष्क आइम और है मुई उमारा सॉनिक अरे वा मैं तो जीट गया आखिरकार मैं जीत लिया, मेरे बापा का सपना पूरा हो गया, मैं बन गया 1000 a.e.r. का स Guinness और का सबसे फार्स यूमन बेइग. और कैजर, सॉनिक दुनिया का सबसे फार्स यूमन बिंग बन गया है, तो इसको मिलने माला है खतरनाक सा सॉनिक सूॉट. तो आप देख सकते हो अभी हमारा सॉनिक बन चुका है लोसें टोस्ट का फास्टेश्ट राजा मतलब या यह स्पीड का किंग है इस से तेज इस दुन्या में कोई नहीं बाग सकता इसलिए आग से हम सॉनिक को बुलाएंगे स्पीड का राजा तो काईजर यही थी हमारे सॉ अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई